रहे हैं, लेकिन जब हम रिप्लेसमेंट की बात करते हैं तो क्या क्या बातें जहन में आई, क्योंकि एक तरीके से जब हम सीईओ शब्द का भी इस्तेमाल करें, जिस तरीके से जयंतो जी ने भी कहा कि वो उसी भूमिका में पिछले 5 साल हेमंत रहे हैं, तो क्या ये कि दोनों को अगर कंपेयर किया जाए, sarbananda sonowal और हेमंत दोनों को कंपेयर किया जाए, तो कार्यकाल उनका ज्यादा बेटर रहा, इसलिए इस बार उन पर भरोसा ज्यादा?
कार्यकाल तो दोनों का एक ही साथ चल रहा था, एक चीफ मिनिस्टर थे और एक हेल्थ, फाइनेंस, पीडब्ल्यूडी और एजुकेशन मिनिस्ट्री संभाल रहे थे। लेकिन देखना पड़ेगा पार्टी के अंदर दोनों की जो परफॉर्मेंस है।
हम्म
आप देखिए, इंटरेस्टिंग बात यह है कि सोनोवाल जी एजीपी से बीजेपी में आए और हिमंत बिस्वा शर्मा जी कांग्रेस से बीजेपी में आए। दोनों के आने के जो व्यवधान है वो एक आए 2011 में, दूसरे आए 2015 में, 4 साल के गैप है। आने के बाद दोनों के परफॉर्मेंस जो देखा जाए, लास्ट ईयर भी 2016 में जो बीजेपी की जीत है Assam में, इस जीत में हिमंत बिस्वा शर्मा की बहुत अहम भूमिका था। और अभी भी 2021 में भी एक तरह से कहा जाए तो हिमंत वेव के वजह से ही बीजेपी दोबारा सत्ता में वापस आए।
हम्म
तो इसीलिए बीजेपी को पहले से ही पता था कि हिमंत बिस्वा शर्मा के परफॉर्मेंस के बिना बीजेपी को Assam में दोबारा सत्ता में वापस आना मुश्किल है, क्योंकि एक बात हमको समझना पड़ेगा कि Assam में 40% मुस्लिम पॉपुलेशन है, उनमें से ज्यादातर इमिग्रेंट मुस्लिम्स है। तो इसके वजह से बीजेपी के लिए कभी Assam एक ऑर्गेनिक स्टेट है ही नहीं, वो एक डेमोग्राफिक डिसएडवांटेज Assam में बीजेपी के लिए है। दूसरी बात, जो सीए का आपने एजिटेशन देखा था, सीए के वजह से जो असमी स्पीकिंग लोग हैं वो बीजेपी के सख्त खिलाफ हो गए थे। तो ये दो चैलेंजेस के बाद बीजेपी को ये पता था कि इस बार चुनाव जीतने के लिए हिमंत बिस्वा शर्मा की कैंपेन स्ट्रेटेजी, पॉलिटिकल मैन्यूवरिंग, जो वो बैकडोर मैन्यूवरिंग करते हैं, इन सब की जरूरत पड़ेगी।
जी
और उन्होंने उन सबका भरपूर इस्तेमाल किया, जो अक्रॉस पार्टी उनका जो नेटवर्क है उनका इस्तेमाल किया। उनका रोल था कांग्रेस और एयूडीएफ के बीच जो अलायंस हुआ, उस अलायंस को कैसे वो अलायंस कैसे आगे बढ़ेगा, उसमें भी हिमंत बिस्वा शर्मा के रोल है। दो नए पार्टी उभर के आए सीए एजिटेशन के बाद, उन दोनों पार्टी के कैंडिडेट सिलेक्शन से लेके कहाँ कैसे वो कैंडिडेट देंगे, इन सब बातों पे भी हिमंत बिस्वा शर्मा का डायरेक्ट इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट था। तो इन सबको देख के जो परफॉर्मेंस था इलेक्शन स्ट्रेटेजी बनाने में, वो हिमंत बिस्वा शर्मा ने ही किया, क्योंकि सारे कैंडिडेट उनके थे, जो स्ट्रेटेजी बनाए उनके थे।
बिल्कुल कौशिक जी,
तो एक तरह से कैंपेन को सिंगल हैंडेडली लीड किया था।
बिल्कुल।
दूसरी बात, जो उन्होंने कोविड मैनेज
मैं कौशिक जी लौटती हूँ आपके पास। जरा उससे पहले Assam में मेहनत का फल मिला है और ये इनाम भी मिला है हिमंत बिस्वा शर्मा को। कांग्रेस से बीजेपी में आए थे, पकड़ मजबूत की थी, मंत्री से सीधे मुख्यमंत्री बने।
किसने सोचा था कि कांग्रेस से मन कसैला करके बीजेपी में शामिल होने वाले असम कांग्रेस के नेता 5 साल के भीतर असम जैसे सूबे के सूबेदार हो जाएंगे। himanta biswa sarma, यह नाम असम की राजनीति में जाना पहचाना है। 2015 में कांग्रेस का साथ छोड़कर बीजेपी में शामिल होने वाले himanta biswa sarma ने 2016 के विधानसभा चुनावों में बीजेपी की सरकार बनाने में अहम भूमिका निभाई थी। himanta biswa sarma ने तब कहा था कि राहुल गांधी ने उन्हें समय नहीं दिया, राहुल उन्हें समय देने के बजाय अपने डॉगी से खेलते रहे।
कांग्रेस में ये संस्कृति है कि आप राहुल का ऊपर ही लॉयल ना रहो, आप राहुल का कुत्ते में भी आप लॉयल रहो। तो यही कांग्रेस का जो संस्कार है। आज आप देखेगा कि जैसे कांग्रेस लोग अभी उनको प्रोटेक्ट करने में आ जाएगा, आपको लॉयलिटी क्या है।